हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel P S tech digital में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग TGT, PGT और LT के एग्ज़ाम को देखते हुए महाद्वीपों के क्रम में उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोगों ने आपके दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप एवं अंटार्कटिका अंटार्कटिका महाद्वीप को हम लोगों ने पढ़ लिया है। ये मेरे नोट्स के माध्यम से, जैसा कि आप लोग देखते होंगे वीडियो, तो आप लोगों को पता चलता होगा कि नोट्स के माध्यम से मैं पढ़ाने का प्रयास करता हूँ, आप लोगों को कुछ चीज़ों को बताने का प्रयास करता हूँ। तो आज के वीडियो में हम लोग महाद्वीपों के क्रम में उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को पढ़ेंगे, जो कि आपका भाग एक होगा। फ्रेंड्स, आप लोगों के सामने जल्द ही आप लोगों के देखने को मिलेगी LT की वैकेंसी, ठीक है। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन पहले से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जो LT का जो एग्ज़ाम होता है इतना आसान नहीं होता है, इसे आपको डीप पढ़ना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग कहते हैं कि लाइव क्लासेस, तो एक दो दिन में मैं लाइव क्लासेस के माध्यम से आप लोगों का प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट करने वाला हूं। फिलहाल आपको ऑफलाइन में भी वीडियो आपको थ्योरेटिकल मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज हम लोग उत्तरी अमेरिका का भाग एक। तो फ्रेंड्स, हमेशा की तरह आज के वीडियो में भी हम लोग अपने नोट्स के माध्यम से ही पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो आप लोग एटलस में मैप के माध्यम से ज़रूर आप लोगों को मैप के माध्यम से पर्वत पठार जो भी होंगे उसको आप लोग पहचानने का प्रयास करें और ट्रिक करें कि कौन से पर्वत श्रेणी कहाँ पे है, क्योंकि ये जियोग्राफी है तो इसमें आपको राजनीतिक स्थिति कम देखने को मिलेगा। आपको इसमें भौगोलिक जो उनके विशेषताएं हैं वे आपको देखने को मिलेंगे, जैसे पर्वत हो गया, पठार हो गया, इसके बाद नदियाँ हो गई, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको महाद्वीपों के क्रम में इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम लोग उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को, ठीक है। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को देखिए फ्रेंड्स, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को नई दुनिया के नाम से भी जाना जाता है। तो प्रश्न ऐसे बन सकता है आपकी परीक्षा में कि नई दुनिया किस महाद्वीप को कहा जाता है, तो आपके उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को कहा जाता है, ठीक है। किस महाद्वीप को? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को, याद रखिएगा। आगे हम लोग देखते हैं उत्तरी अमेरिका की खोज किसने किया था। तो फ्रेंड्स, उत्तरी अमेरिका की खोज जो है आपके चौदह सौ बानवे में कोलंबस ने की थी, ठीक है। किसने? कोलंबस ने किया था। कब किया था? चौदह सौ बानवे में कोलंबस ने उत्तरी अमेरिका की खोज की थी। इसका जो नामकरण है अमेरिगो वे वेस्पुकी पर किया गया, ठीक है। इसका जो नामकरण किया गया है अमेरिगो वेस्पुकी पर किया गया है। ये आपको उतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ये प्रश्न बनता है कि इसकी खोज किसने की थी और कब की थी, तो कोलंबस ने की थी आपके चौदह सौ बानवे ईस्वी में। ये आपके लिए महत्वपूर्ण फैक्ट है और नई दुनिया के नाम से आपका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को जाना जाता है। तो फ्रेंड्स, ये आपको लोगों को जो मैप मैं आप लोगों को दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए ये इस तरह से मैप है, ठीक है। तो ये मैप है आपका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का, आप लोग जूम करके, ठीक है, थोड़ा सा देख लीजिएगा और वीडियो की क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ा के देख लीजिएगा। ये मैंने बनाया है खुद, ठीक है। तो इसलिए हम लोग मैप को आप भी देखेंगे, फिलहाल पॉइंट के रूप में देख लेते हैं कि कौन सी पर्वत श्रेणी कहाँ पे है, ठीक है, कौन सा पर्वत कहाँ पे, क्योंकि हम लोगों को मुख्य रूप से ज्योग्राफी में पर्वत, पठार, नदियाँ यही सब पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए आइए देख लेते हैं मुख्य रूप से कि जो उत्तरी अमेरिका है इसमें मुख्य रूप से कौन-कौन से पर्वत हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पर्वत के क्रम में देखते हैं तो मुख्य रूप से आपकी ब्रुक श्रेणी, ठीक है, ब्रुक श्रेणी जो है ये आपके अलास्का में पड़ती है। मैप में अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है, मैप के माध्यम से क्लियर हो जाएगा कि कौन सी श्रेणी कहाँ पे, ठीक है। तो ब्रुक श्रेणी आपकी कहाँ पे है, तो ये आपके अलास्का में है। इसके बाद अलास्का श्रेणी है, नाम से ही पता चल रहा है कि अलास्का में आप लोगों ने मूवी वगैरह में देखा होगा अलास्का, ठीक है, अलास्का, वही अलास्का की बात हो रही है, ठीक है। अलास्का श्रेणी तो ये आपके अलास्का में ही है, नाम से ही पता चल रहा है। तीसरा है आपका मैकेंजी श्रेणी जो कि आपके अलास्का और कनाडा दोनों के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो मैकेंजी श्रेणी अलास्का प्लस कनाडा के अंतर्गत आता है। इसके बाद रॉकीज पर्वत, बहुत बार ये रॉकी है, ठीक है, रॉकी है। तो रॉकी पर्वत का आप लोगों ने बहुत बार नाम सुना होगा कि हर एग्जाम में देखने को मिलता है, बहुत से, हर एक नहीं, बहुत से एग्जामों में कि रॉकी पर्वत कहाँ पे है, तो ये आपके NORTH AMERICA यानी उत्तरी अमेरिका में है, लेकिन इसकी जो स्थिति है ये कनाडा के अंतर्गत आती है, ठीक है फ्रेंड्स। ये कनाडा और यूएसए दोनों के अंतर्गत आती है, याद रखिएगा, यहाँ पे लिखा नहीं गया है, कनाडा और यूएसए दोनों के अंतर्गत आते हैं आपके रॉकी पर्वत, ठीक है। तो याद रखिए रॉकी पर्वत वैसे डायरेक्ट महाद्वीप की बात करेगा तो NORTH AMERICA, लेकिन देश की बात करेगा तो कनाडा और यूएसए दोनों के अंतर्गत आता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कॉस्ट रेंज, ठीक है, कॉस्ट रेंज की बात करते हैं तो ये आपकी कनाडा में, ठीक है, कनाडा देश में, ठीक है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के कनाडा देश में आपकी कॉस्ट रेंज है। आइए थोड़ी सी इनकी विशेषता हम लोग देख लेते हैं। देखिए माउंट मैकेनले, थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं, चलिए ठीक है। देखिए माउंट मैकेनले, ठीक है, माउंट मैकेनले जो कि अलास्का श्रेणी के अंतर्गत आता है, ये अलास्का की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। अलास्का श्रेणी की जो माउंट मैकेनले चोटी है, ठीक है, यह अलास्का की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। किसकी? अलास्का की सबसे ऊंची चोटी है माउंट मैकेनले, जो कि अलास्का श्रेणी के अंतर्गत आती है, याद रखिएगा, ठीक है, ठीक है। NORTH AMERICA की बात नहीं हो रही यहाँ पे, माउंट मैकेनले जो है अलास्का की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, जो कि अलास्का श्रेणी के अंतर्गत आता है। आगे देखेंगे हम लोग मैकेंजी श्रेणी, ठीक है, क्या है मैकेंजी श्रेणी? तो मैकेंजी श्रेणी जो है आपकी अलास्का और कनाडा दोनों के अंतर्गत आता है, ठीक है। मैकेंजी श्रेणी अलास्का और कनाडा दोनों के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा आप लोग। आगे हम लोग देखते हैं रॉकी पर्वत, ठीक है, क्या है रॉकी पर्वत? तो रॉकी पर्वत जो है आपके कनाडा एवं यूएसए में, जैसा कि हमने आगे देखा था पॉइंट में, ठीक है, कहाँ पे है? कनाडा और यूएसए में। याद रखिएगा रॉकी पर्वत जो है यह NORTH AMERICA की सबसे ऊंची, ठीक है, सॉरी लंबी पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, लंबी पर्वत श्रृंखला है, लेकिन विश्व की यह दूसरी लंबी पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, किसकी? विश्व की। तो NORTH AMERICA की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? रॉकी पर्वत है। विश्व की दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन है? रॉकी पर्वत है। तो ये तो दूसरी है, तो पहली कौन थी? तो पहली आप लोगों ने दक्षिण अमेरिका में पढ़ा होगा एंडीज पर्वत, ठीक है, एंडीज पर्वत, ठीक है। तो एंडीज सबसे विश्व में प्रथम स्थान पे है। इसके बाद दूसरे पे रॉकी पर्वत है, याद रखिएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं माउंट एल्बर्ट, ठीक है। तो माउंट एल्बर्ट जो है रॉकी पर्वत की ऊंची चोटी है। तो प्रश्न ऐसे बन जाएगा कि रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो ये है आपकी माउंट एल्बर्ट, ठीक है। कौन सी है? माउंट एल्बर्ट है, इतना आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अलास्का की पूछेगा तो माउंट मैकेनले है, जो कि अलास्का की क्या है, सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं आपके आ, देखने को मिलेगा सियरा नेवादा। आप लोगों ने सुना होगा सियरा नेवादा जो कि आपकी यूएसए में पड़ता है। कहाँ पे? यूएसए में। इसको हम लोग मैप में देखेंगे, अक्सर प्रश्न बनता है कि सियरा नेवादा जो पर्वत श्रेणी है, पर्वत चोटी, ये कहाँ पे है, तो ये आपके यूएसए में है, ठीक है, यूएसए में, NORTH AMERICA के यूएसए देश में है। इसके बाद देखेंगे सियरा माद्रे, ठीक है, सियरा माद्रे जिसको ओरिएंटल कहते हैं, ठीक है, सियरा माद्रे ओरिएंटल ये मैक्सिको के पश्चिम छोर पर एवं सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल मैक्सिको के पूर्वी छोर पर है। तो देखिए, तो सियरा माद्रे ओरिएंटल दो है, सियरा माद्रे दो है, एक ओरिएंटल है एक ऑक्सीडेंटल है। तो सियरा माद्रे जो ओरिएंटल है ये मैक्सिको के पश्चिमी छोर पे है और सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल जो है ये मैक्सिको के पूर्वी छोर पे है। तो ये तो हो गए एक पॉइंट के रूप में, ठीक है, इसे आप लोग नोट कर सकते हैं। वैसे पीडीएफ आप लोगों को telegram पे मिल जाएगा। आप लोग कह रहे थे telegram का लिंक नहीं मिल रहा था, तो मैं वीडियो के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है, तो आप लोग वहाँ से telegram से जुड़ जाइएगा, ठीक है। इसके बाद आइए हम लोग देखते हैं अब मैप के माध्यम से कि कौन सी पर्वत श्रेणी, ठीक है, याद रखिएगा एटलस आप लोगों को लेकर पढ़ना है, ठीक है। देखिए देखिए ये केवल TGT PGT LT के लिए नहीं है फ्रेंड्स, आप यदि सुपर टेट किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो यदि आप जियोग्राफी में पकड़ बनाना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा डीप अध्ययन साथ ही साथ मैप के माध्यम से पढ़ना होगा, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं, सबसे पहले हम लोग देखेंगे क्या, अलास्का, ठीक है। तो अलास्का कहाँ है, तो थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देता हूँ इसमें कौन सा देश कहाँ है, ठीक है, जूमिंग हटा के, ठीक है। तो ये देखिए, तो आ, ये देखिए, ये जो एरिया है, ठीक है, इतना जो एरिया आपका ये वाला एरिया इस तरह से है, ठीक है, तो ये आपका कनाडा है, ठीक है, क्या है ये कनाडा देश है, ठीक है। इसके बाद ये वाला जो एरिया आपका है, ठीक है, तो ये आपका यूएसए है, ठीक है, क्या है, यूएसए है। नीचे आप देखेंगे इस तरह से जो ये वाला एरिया है, ठीक है, ये ये जो एरिया है तो ये मैक्सिको है, ठीक है, ये मैक्सिको है, एक बार देख लीजिए, ये कनाडा है, ये यूएसए है, ये मैक्सिको है, ठीक है। तो इतने देश अभी फ़िलहाल आपको, ठीक है, जियोग्राफिकल के तहत आपको महाद्वीप में, उत्तरी महाद्वीप में आपको याद होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे अलास्का, ठीक है, अलास्का कहाँ है, ठीक है, अलास्का एक बर्फीला क्षेत्र है, ठीक है। तो ये रहा आपका अलास्का, ठीक है, ये वाला क्षेत्र जो है ये अलास्का के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये जो है आपका अलास्का, ठीक है, अलास्का है। चलिए ये तो हो गया कौन सा देश कहाँ पे था। अब हम लोग पर्वत पे आते हैं, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले हम लोग अलास्का की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं कि अलास्का में कौन सा पर्वत कहाँ पे है। देखिए तो ये है आपका अलास्का, ठीक है, ये अलास्का हो गया। इसके बाद हम लोग देखते हैं अलास्का में जो है ब्रुक श्रेणी हमने देखा था, ठीक है, कहाँ पे ब्रुक श्रेणी, तो ये रही आपकी ब्रुक श्रेणी, ठीक है, तो ये है आपकी ब्रुक श्रेणी, अलास्का की ये है ब्रुक श्रेणी, ठीक है, ब्रुक श्रेणी जो कि आपके अलास्का के अंतर्गत आती है, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं एक श्रेणी और है जो कि अलास्का के नाम से ही श्रेणी है, ठीक है, अलास्का में अलास्का के नाम से ही एक श्रेणी है, ये यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे है, इसको अलास्का श्रेणी कहा जाता है, अलास्का में ही है, अलास्का में, ठीक है। मुख्य मुख्य रूप से आ, तीन श्रेणियाँ आती हैं, एक तो ब्रुक श्रेणी, एक अलास्का श्रेणी, ठीक है, इसके बाद एक मैकेंजी श्रेणी जो कि अलास्का और कनाडा दोनों के अंतर्गत आता है, उसको हम लोग अभी देख लेते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं एक चोटी, माउंट मैकिनले चोटी, जो कि अलास्का की सबसे ऊंची चोटी हम लोगों ने पढ़ा था, तो वो कहाँ पे है, तो यहाँ पे ये है आपकी माउंट मैकिनले चोटी, ठीक है, ये रही आपकी माउंट मैकिनले चोटी जो कि अलास्का की सबसे ऊंची चोटी है। तो यहाँ पे आपकी अलास्का ये श्रेणी है और यहाँ पे आपकी ब्रुक श्रेणी है, ठीक है, माउंट मैकिनले अलास्का की सबसे ऊंची चोटी है। और इसके बाद हम लोगों का बचता है जो कि मैकेंजी श्रेणी है, ये भी अलास्का में है, फैली हुई है, लेकिन कनाडा के अंतर्गत आती है। तो ये रही आपकी क्या है, मैकेंजी श्रेणी जो कि अलास्का और कनाडा दोनों के अंतर्गत आता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं, ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम लोग कोस्ट रेंज, ठीक है, तो ये रहा कोस्ट रेंज, ठीक है, ये कोस्ट रेंज जो है आपके कहाँ पर है, तो ये डायरेक्ट आपके कनाडा में पड़ेगा, ठीक है। कोस्ट रेंज पर्वत श्रेणी जो है आपके कनाडा में है, इसे हमने देखा। रॉकी पर्वत, आइए देखते हैं रॉकी पर्वत, ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कनाडा से होते हुए ये जो है पर्वत श्रेणी जो है इसे हम लोग कहते हैं रॉकी पर्वत, जो कि आपकी कनाडा और यूएसए दोनों के अंतर्गत आती है। तो ये आपकी रॉकी पर्वत हो गई। इसके बाद हम लोग देखते हैं रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो माउंट एल्बर्ट है, ठीक है, कौन है, माउंट एल्बर्ट है। तो ये आपके माउंट एल्बर्ट है, ठीक है, यहाँ पे, तो ये है आपके रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी। इसके बाद हम लोग देखते हैं आ, आते हैं सियरा नेवादा। अभी हमने पढ़ा कि यूएसए में सियरा नेवादा है, तो ये यूएसए में कहाँ पे है, तो यहाँ एरिया, ठीक है, इस वाले एरिया में आपका सियरा नेवादा यहाँ पे है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद यूएसए में ही एक और पर्वत है, ठीक है, अपलेशियन पर्वत, मुख्य रूप से ये आपके, ठीक है, दाएं टाइप दाएं तरफ है, ठीक है, ये रहा आपका, ठीक है, ये है आपका अपलेशियन पर्वत, ठीक है, अपलेशियन पर्वत जिसे प्राचीन वलित पर्वत कहा जाता है, ये प्राचीन वलित पर्वत है, ठीक है, कौन सा पर्व पर्वत है, प्राचीन वलित पर्वत, अपलेशियन पर्वत। प्रश्न बनता है कि कौन सा नवीन पर्वत है, कौन सा वलित पर्वत है, प्राचीन वलित है, तो जो अपलेशियन पर्वत है यह क्या है, प्राचीन वलित पर्वत है, याद रखिएगा। आइए अब हम लोग बढ़ते हैं मैक्सिको की तरफ। तो ये रहा आपका मैक्सिको, ठीक है, यह है आपका मैक्सिको। मैक्सिको में जो एक श्रेणी है जिसे सियरा माद्रे कहते हैं, ठीक है, सियरा माद्रे, ठीक है, दो श्रेणियां हैं, Sierra Madre Oriental, Sierra Madre Occidental, ठीक है। तो ये रहा आपका जो इस तरह से है, ये सियरा माद्रे ओरिएंटल है। इसके बाद यहाँ पर देखिए पूर्वी छोर पे जो है आपका सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल है, ठीक है। तो ये जो हो गए, ठीक है, तो ये आपके मुख्य रूप से जो भी NORTH AMERICA में जो पर्वत थे उनकी जो मुख्य रूप से चोटियाँ थी, इसे हमने मैप के माध्यम से पढ़ा, एक बार नहीं दो बार देखिएगा, ठीक है, समझ में आ जाएगा, ठीक है।
देखिए ये वाला एरिया, ठीक है, ये NORTH AMERICA के ये वाला जो एरिया है इसमें कुल सात देश हैं, टोटल सात देश हैं। याद रखिएगा कितने देश हैं, सात देश हैं और इन देशों को कहा जाता है कैरिबियाई देश, ठीक है। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स, तो इन देशों को कैरिबियाई देश कहा जाता है, ठीक है। टोटल जो यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, कैरिबियाई देश हैं, सात देश हैं टोटल, इनको कहा जाता है कैरिबियाई देश, ठीक है, टोटल सात देश हैं। तो फ्रेंड्स इसमें हमने क्या मुख्य रूप से देखा, तो सबसे पहले हमने देखा था कि उत्तरी अमेरिका को नई दुनिया कहा जाता है, इसकी खोज चौदह सौ बानवे में कोलंबस ने किया था, ठीक है। इसके बाद मुख्य रूप से इसकी पर्वत श्रेणियाँ ब्रुक श्रेणी, अलास्का श्रेणी, मैकेंजी, रॉकी, कोस्ट रेंज, इस तरह से जो मुख्य रूप से उसको हमने पॉइंट के रूप से और मैप के माध्यम से देखा, ठीक है। इसके बाद चलिए हम लोग देखते हैं इसके प्रमुख पठार, ठीक है, प्रमुख पठार देखते हैं। वीडियो थोड़ी सी लंबी शायद, चलिए कोई बात नहीं है, दो पाँच दस मिनट और लगेगा, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आइए देख लेते हैं हम लोग मुख्य रूप इसके प्रमुख पठार, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, मैं अब ये नहीं कहता वीडियो में कि आप लोग लाइक करें, शेयर करें, आपको अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तो देखिए पठार, तो सबसे पहले यहाँ पे दो तरह के पठार पाए जाते हैं उत्तरी अमेरिका में, ठीक है। पहला आपका अंतरा पर्वतीय पठार, ठीक है, पहला आपका अंतरा पर्वतीय पठार। अंतरा पर्वतीय पठार किसे कहा जाता है, तो दो पर्वत श्रेणियों के मध्य का जो पठार होता है उसको अंतरा पर्वत पठार कहते हैं, ठीक है। दो पर्वत श्रेणी के मध्य का जो पठार होता है उसको अंतरा पर्वत श्रेणी कहते हैं। दूसरा आता है इसके अंतर्गत आपका महाद्वीपीय पठार। तो महाद्वीपीय पठार कौन से होते हैं, ऐसे पठार जो स्वतंत्र रूप में होते हैं, ठीक है, ऐसे पठार जो स्वतंत्र रूप में होते हैं उसको हम लोग महाद्वीपीय पठार कहते हैं। अंतरा पर्वतीय पठार जो दो पर्वत श्रेणी के मध्य पठार होते हैं उनको अंतरा पर्वतीय कहते हैं। तो यहाँ पे है, ठीक है, मैंने मैप में बनाने का प्रयास किया है, तो इसको अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। पीडीएफ मैं आप लोगों को telegram पे प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, लेकिन एटलेस आप लोग देख कर देखा करिए, ठीक है। चलिए तो आइए हम लोग देखते हैं अंतरा पर्वत अंतरा पर्वतीय पठार जो NORTH AMERICA में है, मुख्य रूप से कौन-कौन से उनको हम लोग देख लेते हैं, जहाँ से प्रश्न बनते हैं हम लोगों के। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे यूकान का पठार, ठीक है, यूकान का पठार। तो यूकान का पठार जो है आपके अलास्का एवं ब्रुक के मध्य, ब्रुक श्रेणी जो है अलास्का में जो है, ठीक है, अलास्का श्रेणी और ब्रुक श्रेणी के मध्य आपका आता है यूकान पठार। फिर इसके बाद है ब्रिटिश कोलंबिया का पठार। देखिए कोलंबिया देश तो आपके NORTH AMERICA में था, यहाँ पे है ब्रिटिश कोलंबिया का पठार है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। कोलंबिया जो देश है आपके दक्षिणी अमेरिका में है, लेकिन कोलंबिया ब्रिटिश कोलंबिया का जो पठार है ये आपके उत्तरी अमेरिका में है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो देखिए ब्रिटिश कोलंबिया का पठार ये आपके कोस्ट, जो कोस्ट रेंज था, ठीक है, उसके पूर्व में आता है, ठीक है। इसके बाद कोलंबिया स्कैन का पठार है जो कि आपके कैस्केड एवं रॉकी के मध्य है, ठीक है। इसके बाद आपका कोलोराडो का पठार है जो कि रॉकी एवं सियरा नेवादा के मध्य है। इसके बाद कोलोराडो पठार एवं सियरा नेवादा के मध्य जो मध्य ग्रेट बेसिन में, ठीक, ग्रेट बेसिन है, ठीक है, याद रखिएगा कोलोराडो पठार एवं सियरा नेवादा के मध्य जो एरिया है वह ग्रेट बेसिन कहलाता है। इसके बाद हम लोग देखेंगे मैक्सिको का पठार। तो मैक्सिको का जो पठार है सियरा माद्रे ओरिएंटल एवं सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल के मध्य है। कौन सा? मैक्सिको का जो पठार है सियरा माद्रे ओरिएंटल जो कि आपकी पश्चिमी साइड में है, सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल जो कि आपके पूर्वी साइड में है, इन दोनों के मध्य आपका मैक्सिको का पठार है। तो ये आपके थे अंतरा पर्वतीय पठार। अब हम लोग देख लेते हैं महाद्वीपीय पठार। तो महाद्वीपीय पठार आपके NORTH AMERICA में दो हैं, एडवर्ड पठार मुख्य रूप से और अजार्क का पठार। चलिए तो इतने पठारों को हम लोग देख लेते हैं मैप में, ठीक है। तो देख लीजिए, थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर दे रहा हूँ, देखिए आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस तरह से, वैसे पीडीएफ भी मिल जाएगा। चलिए अब लोग हम लोग देखते हैं, चलिए जूम कर लेते हैं हम लोग। तो ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पे जैसा कि हमने कहा था कि ये वाला जो एरिया है, ठीक है, ये वाला एरिया ये आपका अलास्का, ठीक है, अलास्का है। तो अलास्का में ही आपकी जो है ये ब्रुक श्रेणी है, यहाँ पे हमने देखा था ये ब्रुक श्रेणी है और ये जो श्रेणी है ये आपकी अलास्का श्रेणी है। इसी के बीच में ये जो पठार है इसी को कहते हैं हम लोग यूकान का पठार, ठीक है। कौन सा पठार? यूकान का पठार कहा जाता है फ्रेंड्स। तो ये रहा आपका यूकान का पठार जो कि ब्रुक श्रेणी और अलास्का श्रेणी के मध्य है। याद रखिएगा, ब्रुक श्रेणी और अलास्का श्रेणी के मध्य आपका यूकान का पठार है जो कि आपके अलास्का के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग कनाडा में आते हैं, ठीक है, कनाडा देश में। तो कनाडा में हम लोग देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एक जहाँ हमने देखा था कि कोस्ट रेंज, ठीक है, कोस्ट रेंज हमने देखा था। इसके बाद हमने देखा था क्या रॉकी पर्वत जो कि आपके कनाडा और यूएसए में है, इसके बीच में ही एक पठार ये है, इस पठार को कहा जाता है ब्रिटिश कोलंबिया का पठार, ठीक है। कोस्ट रेंज और रॉकी पर्वत के मध्य में ही आपका क्या है, आपका कोलंबिया का पठार, ठीक है, कोलम सॉरी ब्रिटिश कोलंबिया का पठार, ये रहा आपका ब्रिटिश कोलंबिया का पठार, यही है। इसके बाद और थोड़ा सा हम नीचे देखते हैं, अब आते हैं हम लोग यहाँ पे यूएसए में, ठीक है, यूएसए में आते हैं। तो यूएसए में देखेंगे आपके जो कि रॉकी पर्वत यहाँ तक आई है, ठीक है। इसके बाद आपका जो ये कैस्केड श्रेणी है यहाँ पे, ठीक है, कैस्केड श्रेणी है, इन दोनों के मध्य में ही आपका जो है आपका कोलंबिया स्कैन पठार है, ठीक है, ये रहा आपका कोलंबिया स्कैन पठार, ठीक है, कौन सा कोलंबिया स्कैन पठार है। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं तो आपका कोलोराडो जो पठार था, ठीक है, कोलोराडो जो पठार था यह जो था आपके सियरा नेवादा पर्वत श्रेणी के, ठीक है, जस्ट ऊपर और कोलोराडो पठार के बीच में ही ग्रेट बेसिन, ठीक, क्षेत्र है, ठीक है, कौन सा? ग्रेट बेसिन का क्षेत्र, ठीक है। तो ग्रेट बेसिन का क्षेत्र कहाँ पे है? कोलोराडो पठार और सियरा नेवादा पर्वत श्रेणी के मध्य में, तो ये रहा, ठीक है, यही है, यही है आपका ग्रेट बेसिन का क्षेत्र। इसके बाद और हम आगे बढ़ते हैं तो यूएसए में ही एक पठार और है जिसे हम लोगों ने अंतरा सॉरी ये महाद्वीपीय पठार के अंतर्गत देखा था, वो था आपका अजारका का पठार। तो ये रहा आपका अजारका का पठार, ठीक है, ये अजारका का पठार हो गया। दूसरा आपका है आपका एडवर्ड का पठार। तो अजारका पठार और एडवर्ड का पठार दोनों ही यूएसए में हैं, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं मैक्सिको में जब आते हैं मैक्सिको में, तो मैक्सिको में हम लोग देखते हैं यहाँ पे जैसा कि हमने देखा था सियरा माद्रे ओरिएंटल और, और सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल। तो ये रहा सियरा माद्रे ऑक्सीडेंटल है, ये सियरा माद्रे ये जो है आपका ओरिएंटल है, इन दोनों के बीच में ही आपका ये रहा मैक्सिको का पठार, ये रहा मैक्सिको का पठार, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हम लोगों ने मैप में देखा, अभी नहीं समझ में आया तो एक बार और से वीडियो देखिएगा, फिर इसके बाद आप पीडीएफ देखिएगा, ठीक है, इसको नोट्स बनाइएगा, पीडीएफ पढ़िएगा, लेकिन उससे खुद अपने से बनाएंगे ना फ्रेंड्स। देखिए जब मैं बनाता हूँ तो दिमाग में सेट होता जाता है। इसी तरह से जब आप मैप बनाएंगे तो आपके दिमाग में क्या होगा कि चीज़ें अच्छे से मैप में बनाएंगे, एक तो ऐसे दिमाग में जाएगा, बनाते वक्त याद करेंगे ऐसे तो अच्छी तरह से याद हो जाता है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हमने देखा उत्तरी अमेरिका महाद्वीप जिसे नई दुनिया कहा जाता है, इसमें हमने मुख्य रूप से उसके मुख्य पर्वत और पठारों को हमने देखा, ठीक है। तो पर्वत और पठारों के क्रम के वीडियो में आज हम इतना ही देखेंगे, ठीक है। आगे वाली वीडियो में हम लोग देखेंगे इसके कुछ और भी महत्वपूर्ण फैक्ट, जैसे कि नदियाँ हो गया, ठीक है, और भी इसके जो भी मुख्य मुख्य जो चीज़ें होंगी उसको हम लोग देखेंगे। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, अपनी तैयारी करते रहिए, बहुत जल्द ही आप लोगों को practice set आपको लाइव स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। तो thank you, धन्यवाद।